जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग? मन में बहुत उदासी है, जीवन में बहुत बेचैनी है, कोई भी कार्य सिद्ध नहीं हो रहा, किसी कार्य में कोई भी गति नहीं मिल रही। बहुत सोचने के बाद भी जीवन की बहुत सारी समस्याएँ समस्याएँ ही बनी हुई हैं। घर के लोग हमारी बातों को ना समझना चाहते हैं, ना सुनना चाहते हैं, ना महसूस करना चाहते हैं। बहुत कुछ है अंदर, किससे कहें, कैसे कहें, किसको सुनाएँ, किसको बताएँ। अंदर कई बार ऐसा कुछ भी चल रहा होता है जो छुपाकर सबके सामने मुस्कुराना पड़ता है। किसी को बोलेंगे तो कहेंगे तुम बहुत ज़्यादा सोचती हो भाई, फालतू में सोचते हो, तुम्हारी सोच का कोई एंगल नहीं है, दूर तक घोड़े दौड़ते हैं तुम्हारी सोच के। परंतु ऐसा नहीं होता। मन में बेचैनी होना, दिमाग में बार-बार कोई चीज़ का आना, कहीं ना कहीं कोई तो प्रकृति का संकेत होता है जो हमें किसी चीज़ से आगाह कर रहा होता है। आपके साथ भी ये है। प्रॉब्लम क्यों है, कैसे है, ये तो कुंडली देखकर या फिर आपका टैरो देखकर ही बता सकती हूँ, परंतु इसका समाधान क्या है उस पर बात कर सकती हूँ। तो बात करें इसके समाधान पर, पर उससे पहले ये तो बता दूं मैं कौन हूँ। <laughs> मैं आपकी एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। लेकिन उससे पहले चूंकि आपकी सारथी हूँ, इसलिए जीवन की छोटी-छोटी बातों को शेयर करने, बताने और आपको सचेत करने चली आती हूँ। मन में उठ रहे सवालों का जब कोई जवाब नहीं मिलता तो बेचैनी बढ़ जाती है, घबराहट होने लगती है। एक बात से ना जाने कितनी पुरानी बातें हम जोड़ लेते हैं, ना जाने कितनी पुरानी बातें याद आ जाती हैं। जब दिमाग में कोई एक विचार ऐसा आता है जो हमें नकारात्मकता देता है तो साथ में राहु जी एक्टिव हो जाते हैं। राहु के एक्टिव होते ही बॉडी में अजीब सा कंपन, घबराहट, मन में बेचैनी, सिर में बार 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 हल्का सा टस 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 महसूस होने लगता है। किसी काम में मन नहीं लगता, अजीब सी घबराहट रहती है। हर चीज़ से लगता है परे हटकर कहीं शांति से बैठ जाए, या लगता है कोई बहुत तसल्ली से हमें सुन ले। हम किसी को तो समझाएं कि आखिर चल क्या रहा है, पर दुविधा ये है कि आज की इस भागती दौड़ती दुनिया में कोई किसी को सुनने को तैयार ही नहीं है। और ख़ास करके वो लोग तो बिल्कुल नहीं सुनना चाहते जिन्हें हम चाहते हैं कि वो सुने, समझे और हमें सहारा दें।
आप भी शायद यही चाहते होंगे। कुंडली के अंदर जब आपका चौथा, नवा और ग्यारहवां घर इस तरीके से पीड़ित हो जाता है तो वो आपके साथ में सेम यही घटना उत्पन्न करने लगता है। कुंडली के अंदर चंद्रमा अगर किसी भी तरह से संबंध बना लेता है शनि के साथ या फिर राहु के साथ, तो ये सारी चीज़ें विचार विकार आने लगते हैं। अजीब सी घबराहट हो जाती है। कुछ खाओ तो लगता है नहीं, वॉमिटिंग आ जाएगी, अभी बाहर निकल जाएगा, अभी कुछ हो जाएगा। अकेले में बैठकर रोने का मन करता है, एक उदासी सी अपने अंदर छा जाती है। कौन सा डर, कैसा डर मुझे नहीं पता, पर समाधान क्या है ये मुझे पता है। और जब मेरे पास समाधान है तो आपके चेहरे पर एक मुस्कान तो बनती है। तो चलो भाई समाधान बताती हूँ और आप मुस्कुरा देना। उठाओ कॉपी पेन और लिखो कि क्या बताना चाहती हूँ मैं। शनिवार के दिन झाड़ू ले लीजिए। झाड़ू, हाँ झाड़ू। झाड़ू हमारे साथ में बहुत अचूक उपाय करती है। इतने सारे उपाय हम झाड़ू से कर सकते हैं जो आप सोच भी नहीं सकते। अब क्या करना है आपको? आपको एक झाड़ू ले लेना है। उस झाड़ू के ऊपर आपको नीले रंग का धागा बांध देना है, लेकिन शर्त ये होगी कि उस नीले रंग के धागे में आप लगाएंगे सात गांठ और उस झाड़ू को आप रख देंगे अपने घर के दक्षिण पश्चिम दिशा में, साउथ वेस्ट डायरेक्शन में। साउथ वेस्ट डायरेक्शन क्यों? क्योंकि ये वो डायरेक्शन होता है जो नकारात्मक शक्तियों को घर से बाहर निकालने का कई बार कार्य कर देता है। ये वो जगह होती है जहां पर सबसे ज़्यादा नकारात्मक शक्तियां आकर स्टोर होती हैं, बैठती हैं, जगह मांगती हैं, उस जगह को अपना आधिपत्य बनाकर उस पर घेरा दे देती हैं। तो ये डायरेक्शन में अगर आप ये काम कर लोगे, मन की उदासी, बेचैनी, चिड़चिड़ापन, ये सब उस डायरेक्शन से बाहर निकल जाएगा। ठीक है, तो कब करेंगे हम ये काम? हम ये काम करेंगे दिन के तीन बजे के बाद। वो क्यों? क्योंकि साउथ वेस्ट तीन बजे के बाद एक्टिव हो जाता है। अब कैसे करेंगे? एक तो आपको उसको सीधा नहीं रखना झाड़ू को, झाड़ू को आप रखेंगे टेढ़ा करके, ठीक है। दूसरा, झाड़ू को रखने से पहले उस झाड़ू के नीचे आप एक नींबू को दो स्लाइस में काट कर, आधा आधा काट कर, एक आप झाड़ू का जो आगे का हिस्सा होता है जहां पर फूल होता है वहां पे रखेंगे और दूसरा उसके पीछे वाले हत्ते वाले जगह पे रखेंगे और उसके ऊपर उस झाड़ू को टिका देंगे।
उसके बाद अगले दिन आप ये नीला धागा काट के नींबू को उसके साथ लपेट के किसी चौराहे पर पटक देंगे। बहुत छोटा सा उपाय है। शनिवार को तीन बजे के बाद करेंगे और ये क्रिया लगातार तीन शनिवार करेंगे। ठीक है? बेचैनी गायब, मन की उदासी गायब, कोई सुनता नहीं है तो सुनने वाला मिल जाएगा और मन की सारी पीड़ा दूर हो जाएगी। सारथी आए और आपके जीवन को न सवारे, ऐसा कैसे? चले, चलते हैं, फिर आएँगे कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। आपको अगर अपनी कुंडली दिखानी है, टैरो करवाना है, पास्ट लाइफ करानी है या पिछले जन्म की कुछ चीज़ों से, कर्मों से कॉज कटिंग करानी है तो दिए गए नंबर्स पे कॉल करिए, मैसेज करिए या फिर आप व्हाट्सएप करिए। पर बच्चा मुझसे बात करने के लिए आपको अपॉइंटमेंट लेना अनिवार्य होता है। चलूँ अब, फिर आऊँगी, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूँ जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। हम जल्द मिलेंगे, लेकिन उससे पहले इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं आती हूँ, मिस करना मुझे और इंतजार करना मेरा, मैं भी आपको मिस करूंगी। बाय, लव यू ऑल, जय श्री कृष्णा।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी माँ त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।